साथियों, अस्सलामु अलैकुम। आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे खैर आफियत से होंगे। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कौन है हौथी जो फिलिस्तीन से एक हज़ार मील की दूरी से गजा के हक में लड़ रहे हैं और आधी दुनिया को एक बड़े क्राइसिस में धकेल दिया है। तो बने रहे हमारे साथ आखिर तक। आप देख रहे हैं एस डी ट्वेंटी फोर। मैं हूं मैरा कुरैशी। फिलिस्तीन में इसराइल ने शुरू किए नरसंहार के बाद गजा से एक हज़ार मील की दूरी पर एक नया ग्लोबल क्राइसिस सामने आ गया। उसका नाम है हौथी। हौथियों का फिलिस्तीन को समर्थन कोरोना के बाद फिर ग्लोबल इकोनॉमी की तबाही की वजह बना। गजा में बह रही मासूमों के खून की नदियों को रोकने के लिए हजार मील दूर से यमन के हौथियों ने अमेरिका, ब्रिटेन, इजराइल समेत यूरोप को नंगा नचवाया। पड़ोसी मिस्र फिलिस्तीनियों के बहे खून में नहाकर नंगों के सामने मुजरा कर रहा है। यमन के हौथी वो मुजाहिदीन की सेना है जिसने मॉडर्न वेपन से लैस होकर लाल समुंदर को ग्लोबल शिपिंग का कब्रिस्तान बना डाला। पंद्रह दिसंबर के बाद से दुनिया की पांच सबसे बड़ी container company C M A, C G M, Hapag Lloyd, Maersk और एम एस सी, इसके साथ ही ब्रिटेन की ऑयल कंपनी ब्रिटिश पेट्रोलियम ने हौथियों के डर से लाल सागर में अपनी सर्विसेज को रोक दिया है। इन कंपनीज के जहाज़ों को अरबों डॉलर का नुकसान उठाना पड़ रहा है। कई दिनों से कई शिप्स अपने घरों में सड़ रहे हैं, तो कुछ जहाज़ों ने लंबी दूरी के रास्तों से सफ़र शुरू किया जो अफ्रीका से गुजरते हुए यूरोप जाता है। हिंद महासागर से सटे यमन के बाब अल मंदब से लाल समुंदर होते हुए सुएज कनाल से तेईस हजार जहाज़ों के जरिए दुनिया का वन ट्रिलियन डॉलर्स का ट्रेड हर साल होता है, जिसमें ज़्यादातर तेल और गैस यूरोप को जाता है। भारत का इस समुद्री रास्ते से 200 बिलियन डॉलर का ट्रेड होता है। इसी के साथ भारत को रूस से आने वाला तेल भी इसी रास्ते से आता है। यमन के हौथी वो मुजाहिदीन की सेना है जिन्होंने सुएज कनाल और बाब अल मंदब को ताले लगा दिए, जिसकी वजह से वर्ल्ड ट्रेड की लागत बढ़ गई, क्योंकि शिपिंग को अब अफ्रीका के रास्ते भेजा जा रहा है जो मोरक्को से होते हुए यूरोप जाता है। हौथियों ने खड़े किए क्राइसिस के बाद कई सारी मुश्किलें पैदा हो चुकी हैं। लंबे रास्तों से जा रही शिपिंग को कई गुना ज़्यादा सफ़र तय करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से किराया, लागत, बीमा प्रीमियम बढ़ गए और 1973 के ऑयल एम्बार्गो से बड़े क्राइसिस से ग्लोबल इकोनॉमी जूझ रही है। चौराहे और नुक्कड़ पर 10-15 लोगों को साथ लेकर इजराइल की जय जयकार करने वाले अनपढ़ बेरोजगारों को क्या पता कि युद्ध की लपेटें हजारों किलोमीटर तक फैलती है और हाहाकार मचाती है। खैर।
उन्नीस सौ तिहत्तर में तो अरब देशों ने सिर्फ इजराइल के समर्थक मुल्कों को तेल देना बंद किया था, मगर मुजाहिदीन इस्लाम हौथियों के फिलिस्तीन के हक में छेड़े गए युद्ध के बाद तेल के साथ सामान और खाने पीने की चीज़ों का क्राइसिस पैदा हो गया है। एंशंट फिलोसोफर्स हेराक्लिटस ने कहा था, आप एक ही नदी में दो बार कदम नहीं रख सकते, न तो आप और न ही नदी एक जैसी होंगी। इस बात को अरब लोग बखूबी जानते हैं कि दुनिया बदल गई है। न अरब 1973 की तरह है और न कोरोना के बाद मगरिबी मुल्क या अमेरिका है। अरब ऑयल एम्बार्गो नहीं लगाए गए क्योंकि अब भी यूरोप में रूस यूक्रेन युद्ध चल रहा है और चीन ग्लोबल पावर बन गया है। दोनों मुल्क चीन और रूस तेल पर डिपेंड है। यमन के हौथियों ने पिछले आठ महीनों से ज़्यादा वक्त से गल्फ ऑफ एडन में क्राइसिस बना रखा है, जिसकी वजह से ग्लोबल इकोनॉमी को कोरोना दौर से बड़े क्राइसिस का सामना करना पड़ रहा है, जिसका असर भारत में महंगाई की शक्ल में कम दिखाई देने लगा। लेकिन मगरिबी मुल्क और यूरोप के तोते उड़ गए हैं और यही वजह है कि इजराइल समर्थक होने के बावजूद अक्सर अमेरिका और यूरोप में बड़े प्रो पैलेस्टाइन प्रोटेस्ट्स हो रहे हैं। SD24 News को फाइनेंशियल सपोर्ट करने के लिए उन सभी मान्यवरों का शुक्रिया जिन्होंने छोटे बड़े अमाउंट से सपोर्ट किया और हमेशा करते रहते हैं। आपका सपोर्ट, आपके कमेंट्स, आपकी मोहब्बत हमारे हौसले बुलंद करते हैं। साथियों, हमारे दूसरे चैनल को इसलिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए क्योंकि फ़िलिस्तीन पर बोलने वाले कई चैनल्स को ब्लॉक किया जा चुका है। लिंक कमेंट, डिस्क्रिप्शन और WhatsApp चैनल पर पोस्ट की गई है। जितना ज़्यादा लंबे वक्त तक इजराइल फ़िलिस्तीन में नरसंहार करता रहेगा, उतनी ज़्यादा मुश्किलों से अमेरिका और यूरोप समेत आधी दुनिया को गुजरना पड़ेगा। आधी दुनिया में महंगाई ने अपने कदम जमा लिए हैं। मिडिल क्लास लोगों में इसका बुरा असर पड़ रहा है। युद्ध में मिडिल क्लास और गरीबों को ही मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। पॉलिटिशियन, इंडस्ट्रियलिस्ट स्विस बैंक में जमा काला धन निकालकर किसी भी मुल्क में शिफ्ट हो सकते हैं, लेकिन सड़कों पर इजराइल जिंदाबाद के नारे लगाते हुए भटक रहे भक्तों में खाने के लाले पड़ जाएंगे। नेतन्याहू ने अपने बेटे को जंग में नहीं झोंका और अपने हजारों भक्तों को युद्ध में भेजकर मरवा दिया। आज नेतन्याहू भक्तों के परिवार सड़कों पर है। उसी तरह किसी भी मुल्क के नेता अपने परिवार के किसी भी सदस्य को युद्ध में नहीं धकेलते, बल्कि भक्तों को ही ये काम सौंपा जाता है। तो ये थी आज की इन्फॉर्मेटिव knowledgeable जानकारी। इसी तरह की information, news and accurate analysis के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। आप देख रहे हैं social democratic news SD24।